Hello viewers, unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं इमरान। आज मेरे पास जो डिवाइस है ये है Realme 13 Pro Plus 5G smartphone। जी हाँ दोस्तों, realme ने इंडियन मार्केट में Realme 13 Pro Plus 5G smartphone को लॉन्च कर दिया और काफी अच्छा खासा फीचर्स के साथ ये स्मार्टफोन है, जिससे कि इसमें dual 50 megapixel Sony OIS AI camera दिया गया है, सोनी यहाँ पे पेरिस्कोप OIS camera lens दिया गया है और इसी डिवाइस में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में curve vision display, Snapdragon 7s Gen 2 जैसे एक powerful 5G chipset, 80 watt fast support, 5200 milliampere battery, eight GB RAM, 256 GB ROM variant के साथ में मेरे पास ये स्मार्टफोन है। तो काफी इंटरेस्टिंग डिवाइस है, काफी अच्छा खासा फीचर्स के साथ में ये स्मार्टफोन है। और स्मार्टफोन की बॉक्स कुछ इस तरीके से नजर आता है, चारों तरफ यहाँ पे Realme and Realme 13 Pro Plus का यहाँ पे ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। प्राइस मेंशन किया गया है thirty six thousand nine hundred eighty nine rupees, लेकिन इससे भी काफी कम कीमत में ये स्मार्टफोन है। और Realme 13 Pro Plus 5G smartphone को इस वीडियो में unboxing करके इसी स्मार्टफोन की ऑनेस्ट review रखेंगे, क्या है प्राइस और प्राइस रेंज के हिसाब से ये डिवाइस कैसा है बताऊंगा। तो गाइस इस वीडियो को अपन तक जरूर देखिएगा। अब चलिए फिलहाल इसी स्मार्टफोन को यहाँ पे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं। यहाँ पे देखिए Realme 13 Pro Plus 5G smartphone को हमने अनबॉक्स कर दिया और जैसे ही अनबॉक्स करते हैं यहाँ पे एक सेक्शन जिसके अंदर यहाँ पे सिम इजेक्टर, डॉक्यूमेंटेशन केस को भर दिया गया है। और ये रहा दोस्तों smartphone Realme 13 Pro Plus 5G smartphone, काफी अच्छा कलर के साथ में। बाकी बॉक्स कंटेंट देखा जाए तो इसी बॉक्स के अंदर यहाँ पे एक type A to type C cable और इसी केबल के अलावा यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है एक 80 वाट का सुपर वूक चार्जर। और ये रहा दोस्तों smartphone Realme 13 Pro Plus 5G smartphone, बहुत ही खूबसूरत लुक्स एंड डिजाइन के साथ ये स्मार्टफोन है। काफी अच्छा लुक्स है इसी स्मार्टफोन के। देखिए मोनेट गोल्ड कलर में ये डिवाइस है, बहुत ही प्यारा लग रहा है ये स्मार्टफोन देखने में। और इसी स्मार्टफोन की बैक बॉडी काफी खूबसूरत है जिसमें हमें realme का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। साथ में यहाँ पे ट्रिपल रेयर कैमरा सेटअप और एलईडी फ्लैश भी दिया गया है। और जो स्मार्टफोन की कैमरा स्पेसिफिकेशन से बहुत ही बढ़िया है, काफी तगड़ा कैमरा के साथ इस बार realme ने Realme 13 Pro Plus 5G smartphone को लॉन्च किया है जो बहुत ही अच्छा है। और इसी स्मार्टफोन की फर्स्ट लुक फर्स्ट इंप्रेशन मुझे तो खास करके काफी अच्छा लगा। आपको इसी स्मार्टफोन की फर्स्ट लुक फर्स्ट इंप्रेशन कैसा लगा? और इसी स्मार्टफोन में दो अलग अलग कलर है, ये जो कलर है ये है एमरल्ड ग्रीन कलर और ये भी कलर देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, काफी इंटरेस्टिंग कलर है। जी हाँ, दोनों ही कलर काफी अच्छा है, मोनेट गोल्ड और एमरल्ड ग्रीन कलर। मैं दोनों ही कलर को यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। आपको अगर इको लेदर बैक बॉडी चाहिए, लेदर फिनिश बैक बॉडी चाहिए तो आप एमरल्ड ग्रीन कलर की तरफ जा सकते हो। अगर आपको इको लेदर नहीं चाहिए तो इसी स्मार्टफोन की जो यहाँ पे मोनेट गोल्ड कलर है इसे परचेज कर सकते हो। दोनों ही कलर काफी बेस्ट है, अपने अपने कन्वीनियंट के हिसाब से इस स्मार्टफोन की कोई भी कलर आप चूज कर सकते हो। और इसी स्मार्टफोन की जो यहाँ पे फर्स्ट लुक फर्स्ट इंप्रेशन है मुझे तो खास करके काफी बढ़िया लगा। आपको इसी स्मार्टफोन की first look first impression device की कलर कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। इस डिवाइस की जो यहाँ पे कैमरा मॉड्यूल है काफी बेस्ट यहाँ पे कैमरा मॉड्यूल दिया गया है जो देखने में बहुत ही ज्यादा स्टाइलिश, बहुत ही ज्यादा प्यारा लग रहा है। और डिवाइस की वेट के ऊपर बात करो तो इस डिवाइस की जो मोनेट गोल्ड कलर है इसका वेट है 185 ग्राम, काफी लाइट वेट डिवाइस है और 8.2 mm थिकनेस के साथ ये स्मार्टफोन। अगर इसी स्मार्टफोन की आप एमरल्ड ग्रीन जो इको लेदर के साथ में आता है तो इको लेदर के लिए इसका वेट थोड़ा सा बढ़ जाता है, 190 ग्राम हो जाता है और थिकनेस भी थोड़ा सा बढ़ जाता है, 8.4 mm थिकनेस हो जाता है।
ओवरऑल स्मार्टफोन की जो looks, design, build quality, device के कलर बहुत ही बेस्ट है और ये smartphone I P sixty five dust and water resistant के साथ में आता है। और डिवाइस ड्यूरेबिलिटी के मामले में काफ़ी अच्छा रहेगा क्योंकि I P sixty five dust and water resistant दिया गया है। साथ में यहाँ पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास सेवन आई के प्रोटेक्शन के साथ में ये स्मार्टफोन है। तो डिस्प्ले के मामले में भी डिस्प्ले ड्यूरेबिलिटी काफ़ी अच्छा रहेगा। इसमें इसी डिवाइस की कौन सा कलर आपको बेस्ट लगा, मोनेट गोल्ड या फिर एमरल्ड ग्रीन कलर, नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। मुझे पर्सनली इसी स्मार्टफोन की जो यहाँ पे एमरल्ड ग्रीन कलर है ये बेस्ट लगा, काफ़ी अच्छा कलर के साथ में ये स्मार्टफोन है। और मुझे इको लेदर काफ़ी अच्छा लगता है। इको लेदर जो बैक बॉडी के साथ में स्मार्टफोन आता है उनमें ड्यूरेबिलिटी काफ़ी अच्छा रहता है। डिवाइस अचानक से गिर जाए तो बैक बॉडी जो है वो सेफ रहता है, टूटता नहीं है जल्दी से। अब चलिए डिवाइस को यहाँ पे ऑन करते हैं और इसी स्मार्टफोन की बाकी फीचर्स के ऊपर बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। जी हाँ, ये जो स्मार्टफोन है Realme 13 Pro Plus 5G smartphone, ये realme UI के साथ में चलता है और इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले देखिए, यहाँ पे एक खूबसूरत कलरफुल डिस्प्ले नजर आ रहा है और डिवाइस में बहुत ही अच्छा क्वालिटी का यहाँ पे डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। इसी डिवाइस में जो डिस्प्ले दिया गया है एमोलेड स्क्रीन दिया गया है थ्री डी कर्व शेप में। जी हाँ, एक खूबसूरत कलरफुल डिस्प्ले यहाँ पे नजर आ रहा है पंच होल कैमरे के साथ में कर्व शेप में बहुत ही तगड़ा लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसी स्मार्टफोन में एमोलेड स्क्रीन दिया गया है वन बिलियन कलर्स के साथ में हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट दिया गया है, टू थाउजेंड नीट्स टाइप का यहाँ पे पीक ब्राइटनेस है, तो धूप में लेके जाओ डिवाइस काफ़ी अच्छा दिखेगा। डिस्प्ले के मामले में काफ़ी ब्राइट यहाँ पे डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। और इसी स्मार्टफोन की जो स्क्रीन साइज है सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का यहाँ पे फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में एमोलेड स्क्रीन दिया गया है। Thousand eighteen to two thousand four hundred twelve का पिक्सल से three ninety four P P I density रखा गया है एंड फ्रंट में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास सेवन आई का प्रोटेक्शन दिया गया है। एच डी आर इमेज सपोर्ट के साथ में ये स्मार्टफोन है। रिफ्रेश रेट काफ़ी अच्छा दिया गया है, हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और H D R ten plus certified इसी स्मार्टफोन के डिस्प्ले। तो देखा जाए एक बेहद अच्छा क्वालिटी का डिस्प्ले यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है, बढ़िया एक्सपीरियंस मिलेगा, एक ब्राइट डिस्प्ले यहाँ पे नजर आ रहा है। तो डेफिनेटली realme यहाँ पे thirteen pro plus five G smartphone में जो डिस्प्ले दिया गया है काफ़ी अच्छा है, टिकाऊपन के मामले में भी काफ़ी अच्छा इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले रहेगा। अब चलिए परफॉर्मेंस के ऊपर बात कर लेते हैं। इसी स्मार्टफोन की जो परफॉर्मेंस होगा वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। डिवाइस में तीन अलग अलग वेरिएंट है, eight G B two fifty six G B जो बेस वेरिएंट है वो मेरे पास है और इसी स्मार्टफोन में twelve G B two fifty six G B variant है और इसी स्मार्टफोन की जो अपर वेरिएंट है वो आता है twelve G B and five hundred twelve G B ROM के साथ में। यानी तीन अलग अलग वेरिएंट में ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है अलग अलग प्राइस रेंज के हिसाब से। और इसी स्मार्टफोन में हमें यहाँ पे एट जी बी रैम के साथ में एडिशनल एट जी बी रैम दिया गया है और ट्वेल्व जी बी के साथ में एडिशनल यहाँ पे जो वर्चुअल रैम है ट्वेल्व जी बी दिया गया है। एंड इसी स्मार्टफोन की जो चिपसेट है वो भी काफ़ी बढ़िया चिपसेट दिया गया है। ऑलरेडी हमने Realme 12 Pro Plus 5G smartphone में देखा था, तो सेम चिपसेट इसी स्मार्टफोन में भी प्रोवाइड कर दिया गया है क्वालकॉम की तरफ से। Qualcomm Snapdragon seven S gen तो बहुत ही तगड़ा चिपसेट है और इसी स्मार्टफोन की जो गेमिंग एंड स्पीड मिलेगा काफ़ी अच्छा रहेगा। हैवी यूसेज के लिए भी डिवाइस काफ़ी बढ़िया रहेगा, काफ़ी सुपर फास्ट स्मार्टफोन होगा और इसी स्मार्टफोन की जो ओवरऑल परफॉर्मेंस होगा काफ़ी डिसेंट आपको मिलेगा। तो डिवाइस के प्रोसेसर जो है वो हमने देखा है काफ़ी बढ़िया चिपसेट दिया गया है, बजट रेंज के हिसाब से सही चिपसेट इसमें दिया गया है। बजट रेंज के हिसाब से काफ़ी अच्छा खासा चिपसेट है इसी स्मार्टफोन में। जो प्रोसेसर आप बड़ी ही आराम से गेमिंग कर पाओगे इसी स्मार्टफोन के साथ में। और एंड्रॉइड वर्जन लेटेस्ट यहाँ पे फोर्टीन मिलता है, realme you I latest यहाँ पे फाइव पॉइंट जीरो दिया गया है। एड्रीनो यहाँ पे सेवन वन जीरो जैसा पावरफुल जीपीयू भी प्रोवाइड कर दिया गया है। जो चिपसेट है Qualcomm Snapdragon seven S gen two, two point four gigahertz clock speed के साथ में एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। फोर एन एम आर्किटेक्चर पे बना हुआ एक chipset Qualcomm Snapdragon seven S gen two. और डिवाइस की कैमरा स्पेसिफिकेशंस के ऊपर बात करूँ, बढ़िया कैमरा लेंस के साथ में ये स्मार्टफोन है। काफ़ी तगड़ा कैमरा रिजल्ट इसी स्मार्टफोन में आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि डिवाइस में यहाँ पे डुअल ओ I S camera दिया गया है। प्राइमरी जो कैमरा दिया गया है 50 मेगापिक्सल, यहाँ पे सोनी का लाइट 710 O I S primary camera दिया गया है। और जो दूसरा कैमरा दिया गया है वो दिया गया है 50 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप लेंस, वो भी सोनी का लाइट 600, जिसमें आपको थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम मिलता है, hundred twenty x super zoom के साथ में ये स्मार्टफोन है। एंड डिवाइस में अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी दिया गया है एट मेगापिक्सल, यानी fifty plus fifty plus eight megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दिया गया है। और डिवाइस में 32 megapixel Sony ultra clear selfie camera के साथ में ये स्मार्टफोन है और इसमें ए आई ब्यूटी एल्गोरिदम दिया गया है और काफी सारा यहाँ पे ए आई फीचर्स के साथ में ये स्मार्टफोन है। और ये realme की तरफ से पहला स्मार्टफोन है A I smartphone, Realme 13 Pro plus 5G smartphone. तो ए आई फीचर्स भरपूर मात्रा में इसी स्मार्टफोन में मिलेगा आपको। और ख़ास करके ये एक कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन है और जिसमें आपको अच्छा खासा कैमरा यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और ये कुछ कैमरा सिंपल है जो इसी स्मार्टफोन के साथ यहाँ पे मैंने क्लिक किया है एंड लिटरली मुझे इसी स्मार्टफोन की जो कैमरा रिजल्ट है, आउटपुट है, बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। मैंने काफ़ी सारे यहाँ पे फोटोज़ क्लिक किया है एंड लिटरली मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है इसी स्मार्टफोन की कैमरा रिजल्ट है। एंड यहाँ पे देखिए मैं आप लोग के साथ काफ़ी सारा फोटोज़ क्लिक किया है जो इसी स्मार्टफोन के साथ क्लिक किया हुआ है एंड बहुत ही अच्छा कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन है Realme 13 Pro plus 5G smartphone. तो काफ़ी अच्छी बात है कि इसमें आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिल जाता है, एआई के साथ में वॉइस प्राइमरी कैमरा मिलता है, साथ में थर्टी टू मेगापिक्सल जैसा एक अल्ट्रा क्लियर सेल्फी कैमरा। तो सेल्फी के मामले में हो, रियर कैमरा के मामले में हो, यहाँ पे मैंने काफ़ी सारा फोटोज़ आप लोग के साथ शेयर किया है एंड बहुत ही अच्छा खासा फोटोग्राफी इसी स्मार्टफोन के साथ आप कर पाओगे। खास करके प्रोफेशनल अगर आप फोटोग्राफी हो और स्मार्टफोन के साथ, एंड्रॉयड स्मार्टफोन के साथ फोटोग्राफी करना चाहते हो तो ये आपके लिए कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छा डिवाइस रहेगा। जो अलग अलग यहाँ पे वेदर कंडीशन के साथ मैंने यहाँ पे फोटोज़ क्लिक किया है, इंडोर कंडीशन में, लो लाइट में, आउटडोर कंडीशन में, तो आप लोग के साथ भी यहाँ पे शेयर किया है। सभी फोटोज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पे देखिए इंडोर कंडीशन में मैंने यहाँ पे फोटोज़ क्लिक किया है एंड इसी डिवाइस की यहाँ पे आउटडोर कंडीशन में यहाँ पे नाइट फोटोग्राफी मैंने किया है, इसमें भी डिटेल वगैरह देखिए कितना अच्छा है। और मुझे तो खास करके कैमरा के मामले में काफ़ी अच्छा खासा डिवाइस लगा। आपको ये सभी कैमरा फीचर्स कैसा लगा Realme 13 Pro Plus 5G smartphone की, नीचे कमेंट करना ना भूलें। अब चलिए इसी डिवाइस की प्राइस के ऊपर बात कर लेते हैं। क्या है इसी स्मार्टफोन की प्राइस? इसी स्मार्टफोन में तीन अलग अलग वेरिएंट है, तो अलग अलग प्राइस रेंज के हिसाब से ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। और इसी स्मार्टफोन की जो यहाँ पे eight G B RAM two fifty six G B जो मेरे पास वेरियंट है, इसी स्मार्टफोन की प्राइस है thirty two thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट थर्टी थ्री थाउजेंड का ये स्मार्टफोन है। तैंतीस हज़ार का स्मार्टफोन है। थर्टी थ्री थाउजेंड में आपको eight G B two fifty six G B, आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी वेरियंट मिलता है। और इसी डिवाइस की जो यहाँ पे मिड वेरिएंट है twelve G B RAM and two fifty six G B ROM, जिसका प्राइस है thirty four thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट थर्टी फाइव थाउजेंड का ये स्मार्टफोन। पैंतीस हज़ार में आपको बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी वेरियंट मिलता है। और इसी स्मार्टफोन की जो अपर वेरिएंट है twelve G B RAM and five hundred twelve G B ROM के साथ में बारह जी बी पाँच सौ बारह जी बी रोम वेरियंट, जिसका प्राइस है thirty six thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट थर्टी सेवन थाउजेंड का ये स्मार्टफोन है। तीन अलग अलग वेरिएंट अलग अलग प्राइस रेंज के हिसाब से ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। और प्राइस रेंज के हिसाब से, स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से Realme 13 Pro Plus 5G smartphone एक काफ़ी तगड़ा डिवाइस लगा, काफ़ी अच्छा खासा स्मार्टफोन लगा। आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। तो इधर दोस्तों Realme 13 Pro Plus 5G smartphone की unboxing और इसी स्मार्टफोन के बारे में उम्मीद है आप सबको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा। तो आज का वीडियो के लिए इतना ही guys, bye bye, take care and जय हिंद।